अग्रिम शुपकामनाय देता हूँ, साथियों हर देश को इतिहास एक ऐसा कालखंड देता है, जब वो अपनी विकास यात्रा को कई गुना आगे बढ़ा लेता है। ये एक तरह से उस देश का अमरितकाल होता है। भारत के लिए ये अमरितकाल इसी समय आया है। ये भारत के इतिहास का वो कालखंड है, जब देश एक कौंटम जम्प लगाने जा रहा है। हमारे इर्दगिर्द ही ऐसे अनेक देशों के उधारन हैं, जिनोंने एक ताय समय में ऐसा ही कौंटम जम्प लेकर खुद को विक्सित बना लिया। इसलिए ही जै कहता हूं बारत के लिए भी यही समय है, सही समय है। हमें इस अमरितकाल के पल पल का लाब उठाना है, हमें एक भी पल गवाना नहीं है। साथियों, हम सभी के सामने प्रणा के लिए आजादी का हमारा लंगा संगर्ष भी है। जह हम एक धे के साथ, एक जोस एक जजबे के साथ, आजादी को अंतिम लक्ष मान कर मैदान में उत्रे, तब हमें सफलता मिली। इस दोरान सत्याग्रव हो, करांती का रास्ता हो, स्वदैसी को लेकर जाग रुपता हो, सामाजीक और सैक्षीर सुधार की चेतना हो, ये सारी धाराएं एक साथ मिलकर आजादी के आंदोलन की ताकात बन गई थी। इसी कानखन में काश्य हिंदु विश्व विद्याले, लखनम विश्व विद्याले, विश्व भारती, गुजराद विद्यापिट, नाकपुर उनिवर्सिटी, अन्ना मलाई उनिवर्सिटी, आंद्र उनिवर्सिटी, उनिवर्सिटी उप केरल्व, ऐसे अनेक संस्थावनों ने देश की चेतना को ससक्त किया यही वो कालखन था जब हर धारा में युवाओं के भीतर आजादी को लेकर नई चेतना का संचार हुआ आजादी के लिए समर्पित एक पूरी युवापीडी खड़ी हो गई एक ऐसा विचार देश में बन गया कि जो भी करना है वो आजादी के लिए करना है और अभी करना है कोई चर्खा काता था तो वो भी आजादी के लिए कोई विदेशी सामान का बहिश्कार करता था वो भी आजादी के लिए कोई कावेपांट करता था वो भी आजादी के लिए कोई किताब या अखबार में लिखता था वो भी आजादी के लिए कोई अखबार के पर्चे बारता था वो भी आजादी के लिए ठीक इसी तरह आज हर व्यक्ति हर संस्ता हर संगठन को इस प्रण के साथ आगे बढ़ना है कि मैं जो कुछ भी करूंगा वो विक्सिद भारत के लिए होना चाहिए आपके लक्ष आपके सांकल्पों का धे एक ही होना चाहिए विक्सिद भारत एक सिच्छक के तोर पर आप यह सोचें कि ऐसा क्या करेंगे विक्सिद भारत के लक्ष में देश की मदद वो एक विश्व विद्याने की तौर पर आप यह सोचें कि ऐसा क्या करें कि भारत तेजी से विख्षित बनें आप जिस खेत्र में हैं वहां ऐसा क्या हो किस तरह हो कि भारत विख्षित बनने के अपने मार्ग में तेजी से आगे बढ़े साथियों आप जिन एजुकेशन इंस्टिटूट को रिप्रेजन करते हैं वहां आपको देश की युवा उर्जा को इस एक लक्ष के लिए चैनलाइज करना है आपके संस्थानों में आने वाला हर युवा कुछ न कुछ विशेस्ताओं के साथ आता है उसके विचारों को चाहे वो कितने भी विविद क्यों न हो उन सब को विक्सीद भारत के निर्मार की धारा से जोड़ना है मैं चाहूंगा कि आप सभी विक्सीद भारत एड़ रेट 2047 के वीजन में कॉंट्रिब्यूट करने के लिए अपने दायरे से बहार जाकर भी सोचें आउट अब बॉक्स सोचें अधिक से अधिक दिवा इस अभ्यान में सामिल हो सकें इसके लिए भी आपको विशेष अभ्यान चलाना चाहिए नेत्रुत्व करना चाहिए सरल भासा में चीजों को व्यक्रेट करना चाहिए अधि माय गौव के अंदर विक्सित भारत एड़ रेट 2047 सेक्शन लौच हुआ है इसमें विक्सित भारत के वीजन के लिए आइडियाज का एक सेक्शन है और क्योंकि आइडिया की शुरुवात ही आई से होती है इसलिए इसमें ऐसे आइडिया चाहिए जिसमें वर्णन हो कि मैं स्वयम भी क्या कर सकता हूँ और आइडिया में जैसे आई सबसे पहले हैं इंडिया में भी आई सबसे पहले हैं याने अगर हमें सफलता पानी है लक्षों की प्राप्ति कर नहीं है उचीक प्रणाम लाना है तो स्वयम के आई से ही सुरू होता है इस माइगाव पर इस ऑनलाइन आइडियाज के पॉर्टल पर पांच अलग अलग तिम्स पर सुझाव दिये जा सकते हैं सबसे बहतरी दस सुझावों के लिए पुरसकार की भी व्यवस्ता की गई है साथियों जब मैं सुझावों की बात करता हूँ तो आपके सामने खुला आसमान है हमें देश में एक ऐसी अमरित पीड़ी को तयार करना है जो आने वाले वर्षों में देश की करनधार बनेगी जो देश को नेत्रुत्व और दिशा देगी हमें देश के एक ऐसी नवजवान पौध को तयार करना है जो देश हीत को सर्वो परी रखते जो अपने कर्तवियों को सर्वो परी रखें हमें सिर्फ सिक्ष्या और कौशल तक ही सिमित नहीं रहना है एक नागरिक के तौर पर 2400 घंटे देश के नागरिक कैसे सजग रहें इस दिशा में भी प्रयास बढ़ाने आवश्यक है हमें समाज में वो चेतना लानी है कैमेरे लगे हो या न लगे हो लोग ट्राफिक की रेज लाइट जंप न करें लोगों में कर्तव्य बोद इतना जादा हो कि वो समय पर दफ्तर पहुँचे अपने दाइत्वों को निभाने के लिए आगे बढ़कर काम करें हमारे हाँ जो भी प्रोडक्ट बने उसकी क्वैलिटी इतनी बहतर हो कि मेड इन इंडिया देकर लेने वाले का गर्व और बढ़ जाए जब देश का हर नागरिक जिस भी भूमी का में है जब वो अपने कर्तव्यों को निभाने लगेगा तो देश भी आगे बढ़ चलेगा अब जैसे प्राकुर्तिक संसाधनों के इस्तिमाल से जुड़ा विशे हैं जब जल संरक्षन को लेकर गंबीरता बढ़ेगी जब बीजली बचाने को लेकर गंबीरता बढ़ेगी जब धर्ती मा को बचाने के लिए कैमिकल का इस्तमाल कम होगा जब पब्लिक ट्रांस्पोर्ट के ज़्यादा से ज़्यादा इस्तमाल के प्रती गंबीरता होगी तो समाज पर, देश पर, हर छेत्र में बहुत जादा सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, मैं ऐसे कितने ही उदाहरण आपको गिना सकता हूँ, आप भी मानेंगे कि छोटी छोटी बाते हैं, लेकिन इनका इंपेक्ट बहुत बड़ा होता है, स्वच्छता के जनातोरन को नई उर्जा कैसे की जाएं, इसके लिए भी आपके सुझाव एहम होंगे, हमारे युवा, आदुनिक लाइप्स्टाइब के साइड इपेट का मुकाबला करें, इसके लिए आपके सुझाव एहम होंगे, बोबाय की दुनिया के अलावा, बहार की दुनिया भी देखे, ये भी उतना ही जरूरी है, एक सिख्षक के तौर पर, आपको ऐसे कितने ही विचारों की सीडिंग, सीडिंग वर्तमान और अगली पीडी में करनी है, और आपको खुद भी अपने विद्यार्थियों का रोल मॉडल बनना है, देश के नागरीक, जब देश के हित की सोचेंगे, तभी एक ससक्त समाज का निर्माण होगा, और आप भी जानते हैं कि जिस तरह समाज का मानस होता है, वैसी ही जलक हमें शाषन प्रशाषन में भी नजर आती हैं, मैं अगर शिक्षा के एक खेत्र की बात करो, तो उससे जुड़े भी कितने ही विशे हैं, तीन-चार साल के कोर्श के बाद हमारे सिक्षन संसान प्रमाण पत्र देते हैं, डिगरियां देते हैं, लेकिन क्या हमें ये सुनिशिद नहीं करना चाहिए, कि हर छात्र के पास कोई न कोई स्किल अनि वार्य रुप से हो, ऐसी चर्चाएं इस से जुड़े सुझाव ही विख्सीद भारत की यात्रा का मार्ग स्पष्ठ करेंगे, इसलिए आपको अपने हर कैंपस, हर सौंस्थान और राज्य के स्तर पर इन विशों पर मन्तन की एक व्यापक प्रक्रिया के रुप में आगे बढ़ना चाहिए, साथियों, विख्सीद भारत के निर्मान का ये अमुरुत काल वैसा ही है, वैसा ही समय है, जैसे हम अक्सर परिच्चाओं के दिनों में देखते हैं, विद्यार्थी अपने परिख्चा के प्रदर्शन को लेकर बहुत आत्मविश्वाजी होते हैं, लेकिन फिर भी अंतिम समय तक वो कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ता, हर विद्यार्थी अपना सब कुछ जौंग देता है, समय का पल पल एक ही दे से जोड़ देता है, और जब परिख्चा की तारीखें आ जाती हैं, डेट डिकलेर हो जाती हैं, तो ऐसा लगता है, पूरे परिवार की परिख्चा की तारीख आ गई है, सिर्फ विद्यार्थी नहीं, बल्कि पूरा परिवार ही एक अनुशाचन के दायरे में हर काम करता है, हमारे लिए भी देश के नागरिक के तौर पर परिख्चा की डेट डिकलेर हो चुकी है, हमारे सामरे पचीज साल का अमरित काल है, हमें 2400 घंटे इसी अमरित काल और विख्चिद भारत के लक्षों के लिए काम करना है, यही बातावरन हमें एक परिवार के रूप में बनाना यह हम सब की सामुहिक जिम्मेवारी है, साथियों, आज दुनिया की आबादी तेजी से बुजुर्ग हो रही हैं, और भारत युवा शक्ती से ससक्त है, एक्सपर्ट बताते हैं कि आने वाले 35-30 वर्षों तक वर्किंग एज पॉपुलेशन के मामले में, भारत सबसे अग्रणी रहने वाला है। इसलिए भारत के युवाओं पर पूरी दुनिया की नजर है। युवा शक्ती एजन्ट अब चेंज भी है और बेनिफिशरीज अब चेंज भी है। आज जो युवा साथी कॉलेज और उनिवर्सिटी में हैं, उनके केरियर को भी यही 25 साल तै करने वाले हैं। यही युवा नए परिवार बनाने वाले हैं, नया समाज बनाने वाले हैं। इसलिए यह तै करना कि विश्शीद भारत कैसा हो। यह हक भी सबसे अधिक हमारी युवा शक्ती को ही है। इसी भाव के साथ सरकार देश के हर युवा को विश्शीद भारत के एक्शन प्लान से जोड़ना चाहती है। देश के युवाओं की आवाज को विश्शीद भारत के निर्मान की नीती रन नीती में ढालना चाहती है। युवाओं के साथ आप सबसे ज़्यादा संपर्ग में रहते हैं इसलिए इसमें आप सभी साथ्यों का योगदान बहुत महत्वपुन होने वाला है साथ्यों हमें प्रगति के जिस रोड में पर चलना है वो सरप सरकार तय नहीं करेगी उसे देश तय करेगा देश के हर नागरी का इंपूर्ट उसमें होगा सक्रिय भागिदारी इसमें होगी सबका प्रयास यानि जन भागिदारी एक ऐसा मंत्र है जिससे बड़े से बड़े संकल्प सिद्ध होते हैं स्वच्च भारत अभ्यान हो डिजिटल इंडिया अभ्यान हो कोरोना से मुकाबला हो लोकल फॉर वोकल फॉर लोकल होने की बात हो हम सभी ने सबका प्रयास की ताकत देखी हैं सबका प्रयास से ही विक्षिद भारत का निर्मान होना है आप सभी विद्वजन स्वयम भी देश के विकास के विजन को शेप करने वाले लोग हैं युवा शक्ति को चैनलाइज करने वाले लोग हैं इसलिए आप से अपेच्छाएं कहीं अधीक हैं यह देश का भविश्य लिखिने का एक महा अभियान है आपका हर्च जाव विक्षिद भारत की इमारत की भव्यता को और निखारेगा एक बार फिर आप सभी को आज के इस वर्क्षोप की तो सुबकामनाई देता हूं लेकिन आज अज अदोलन सुभारंब हो रहा है और मेरा पक्ता विश्वास है कि 2047 तक हम विक्षिद भारत बना सकते हैं मिलकर के बना सकते हैं कि आज यात्रा का आरंभ हो रहा है नेतृत्व शिख्षा वीदों के हाथ में नेतृत्व विद्यार्थों के हाथ में नेतृत्व सिख्षंड जगत की इंस्टिटूशन के हाथ में और यह अपने आप में देश बनाने वाली और स्वयम को भी बनाने वाली पीली का कालखंड है उन सब के लिए मेरी बहुत-बहुत शुक्तामरा हैं धन्यवाद